कड़वा है लेकिन सच है। बचपन में लड़ते थे माँ बाप के लिए, बड़े होने पर फेंक देते हैं घर से बाहर। आज का दौर कलयुग कहा जाता है। ये युग चार युगों की अवधारणा में चौथा और अंतिम युग है। इससे पहले तीन युग आकर चले गए, जो सत, त्रेता, द्वापर रहे थे। वैसे कलयुग में बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिससे इस युग को अच्छा तो बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता। आज अपराध बढ़ रहे हैं, दुर्घटनाएं अधिक हो रही हैं और सबसे बड़ी और हैरान करने वाली बात, बच्चे अपने माता-पिता के ही नहीं हो रहे हैं। पुराने समय में जब बेटा पैदा होता था तो पिता कहते थे, ये हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। अब जब बेटा पैदा होता है तो माता-पिता के मन में एक ख्याल होता है, जो ये है कि बड़े होकर कहीं बेटा हमें वृद्ध आश्रम में तो नहीं छोड़ाएगा। इस दौर में बच्चे अपने माता-पिता की दुर्दशा करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। आज के समय में आपको माता-पिता घरों में कम और वृद्ध आश्रम में अधिक मिलेंगे। हर शहर में कई वृद्ध आश्रम हैं जहां बच्चे अपने माता-पिता को छोड़ आते हैं। इसके पीछे कई कारण माने जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले पत्नी। कई किस्सों में ये सुनने को मिलता है कि माता-पिता को बेटे ने केवल इस वजह से घर से निकाल दिया क्योंकि बहू को परेशानी हो रही थी। बहू ही वो होती है जिसके चलते बेटा अपने माता-पिता को वृद्ध आश्रम छोड़ाता है। चलिए माना बहू तो दूसरे घर से आई है, लेकिन बेटे को क्या हो गया? बेटा कैसे ऐसा कर सकता है? वो माँ जिसने उसे नौ महीने अपने पेट में पाला और उसके बाद उसके दुनिया में आने पर उसका ख्याल रखा, उसे बड़ा किया, उसकी हर ख्वाहिश को पूरा किया, उसके लिए रात रात भर नहीं सोई। कैसे कोई बेटा ये सब भूल कर दो दिन की आई लड़की के लिए अपनी माँ को भूल जाता है? वो पिता जिसने अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए अपने बेटे के लिए अपना सब कुर्बान कर दिया। बेटे के लिए पिता ने रात में ऑफिस में काम किया, दिन में काम किया, अपनी ख्वाहिशों का गला दबाकर बेटे को विदेश भेजा, उसे पढ़ाया लिखाया और उसने जो मांगा उसे वो दिया। लेकिन जिस बेटे के लिए पिता ने इतनी कुर्बानियां दी, उस बेटे ने क्या किया? पिता को घर से बाहर फेंक दिया। कैसे कोई इतना निर्दयी हो सकता है? दूसरा, बदलती सोच। आजकल के बच्चे भले ही मिडिल क्लास या गरीब परिवार में जन्म लें, लेकिन उनकी सोच बड़ी हाईफाई होती है। सब अमीरों वाले सपने देखते हैं। इसी के चलते बच्चे अपने माता-पिता को कोई अहमियत नहीं देते। दिन रात काम करने वाले माता-पिता को बच्चे अपनी नज़रों में मजदूर मानने लगते हैं। वो कभी-कभी बड़े होने के बाद उन्हें नौकर बना देते हैं और अपने घर का सारा काम उन्हीं से करवाते हैं।
जिस बुढ़ापे में बच्चों को माता पिता का सहारा बनना चाहिए, उस बुढ़ापे में वो उन्हें अकेला छोड़ देते हैं। माता पिता पाई पाई जुटाकर अपने बच्चे को विदेश पढ़ने भेजते हैं, लेकिन वहां से आने के बाद तो बच्चा पूरी तरह बदल जाता है। उसे लगता है कि उसके माता पिता उसके लायक नहीं हैं। वो कहाँ ऊंचे ओहदे का और उसके माता पिता कहाँ मिडिल क्लास सोच वाले। बच्चे अपने आप को दूसरों के सामने अच्छा दिखाने के लिए अपने गरीब माता पिता के साथ बाहर तक नहीं जाते। वो सोचते हैं कि अगर इन्हें mall, cinema hall, party, pub, restaurant में ले गए और वहाँ इन्हें ढंग से खाना, घूमना, बोलना ना आया तो हमारी बेइज्जती होगी। आज बच्चों की सोच बदलती जा रही है और इसी वजह से कई बार वो अपने माता पिता को घर से बाहर निकाल फेंकते हैं, जैसे दूध से मक्खी निकाली जाती है। तीसरा, वसीयत। ये भी एक मुख्य कारण है। वैसे केवल छोटे गरीब घरों में ये किस्से नहीं नजर आते, बल्कि बड़े बड़े घरों में भी ये किस्से दिखाई देते हैं। अमीरों के घरों में भी माता पिता को बंटते हुए देखा जा सकता है। अमीर घरों में बेटे पहले तो वसीयत लिखने जाने तक साथ रहते हैं और अपने माता पिता को बहुत अहमियत देते हैं, लेकिन जैसे ही वसीयत लिखने की बारी आती है और वो सभी में बराबर बट जाती है तो बेटों में खींचतान शुरू हो जाती है। सभी माता पिता को रखने से मना करने लगते हैं और अंत में ये निर्णय निकलता है कि इन्हें वृद्ध आश्रम में छोड़ आया जाए। वाकई ये किस्से कभी भी दिल को दहला देते हैं। धार्मिक कहानियों से हमें सीख लेनी चाहिए। बता दें, श्रवण कुमार की कहानी तो आप सभी ने पढ़ी या सुनी होगी। एक ऐसा बेटा जो बुढ़ापे में अपने माता पिता का सहारा बना। बुढ़ापे में श्रवण कुमार ने दो टोकरी में अपने माता पिता को बैठाया और एक डंडे के सहारे उन्हें अपने कंधे पर टांग कर तीर्थ यात्रा करवाने के लिए निकल पड़े। श्रवण कुमार जैसे बेटे आज कलयुग में बहुत कम दिखते हैं। भगवान श्री राम के बारे में आप सभी ने सुना होगा। वो एक ऐसे आज्ञाकारी बेटे थे जिन्होंने अपने पिता के कहने पर सारा राजपाट छोड़ दिया और निकल पड़े वनवास के लिए। श्री कृष्ण को ही ले लीजिए, जिन्होंने अपने माता पिता को कंस के कारावास से छुड़वाने के लिए उसे मार दिया, लेकिन वो खुद को पालने वाले माता पिता को भी नहीं भूले। इस तरह आपको कई ऐसी kahaniyan मिल जाएंगी जिनसे आप सीख ले सकते हैं कि अपने माता पिता को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए, बल्कि जीवन भर उनके साथ रहते हुए उनकी सेवा करनी चाहिए।